नमस्कार दोस्तों, welcome you all again to the most comprehensive and to the point lecture series on upsc mapping. उम्मीद करता हूँ इसके प्रीवियस अपलोडेड वीडियोस जिसमें हमने वर्ल्ड MPPING, जिसमें हमने Brahmaputra river system, Ganga river system, Indus river system को बहुत इलेबोरेटली डिस्कस किया, आपने ज़रूर विजिट किए होंगे। इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम लोग पेनिनसुलर रिवर सिस्टम को समझना और पढ़ना चाह रहे हैं। इसके प्रीवियस अपलोडेड वीडियो में जस्ट आपने देखा था गोदावरी रिवर सिस्टम, जो कि पेनिनसुलर इंडिया की लार्जेस्ट रिवर है। इन दिस पर्टिकुलर लेक्चर हम बात करेंगे krishna river के बारे में। krishna river जो कि लार्जेस्ट ईस्ट फ्लोइंग रिवर है हमारे पेनिनसुला की। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जैसा कि हम लोग हर बार किसी भी रिवर का ओरिजिन पढ़ते हैं, तो krishna river ओरिजिनेट होती है from Mahabaleshwar, from an altitude of nearly about 1336 meter near the Jor village, जो कि एक्सट्रीम नॉर्थ पे आता है ऑफ डिस्ट्रिक्ट सतारा। तो हमने यहाँ से क्या चीज़ सीखी? हमने यहाँ से सीखा कि अगर कोई भी पूछता है कि krishna river कहाँ से ओरिजिनेट होती है, I mean to से किस डिस्ट्रिक्ट से महाराष्ट्र की, तो जवाब देना है हमें सतारा। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, krishna river सिस्टम या Krishna river one of the disastrous rivers है पूरे वर्ल्ड की, क्योंकि जितना सॉइल इरोजन ये मानसून सीजन में अपने साथ करती है, उस कारण से ये बहुत सारा मलबा अपने साथ लेके जाती है, जो कि बहुत डिजास्ट्रस होता है उसके रूट में जो भी जगह आती है। अब अगर हम लोग ये देखें कि ये जो krishna river है इसके आइट साइड में कौन-कौन से हिल रेंजेस आती हैं, तो हमें जानने को मिलेगा कि इसके नॉर्दर्न साइड में बालाघाट रेंज हमें देखने को मिलेगी नॉर्थ में, ईस्टर्न घाट्स साउथ में और वेस्टर्न घाट्स इसके वेस्ट में। अगर हम टोटल लेंथ की बात करें तो it is nearly about 1400 kilometre. Krishna river एक बहुत बड़ा डेल्टा शोर लाइन पे अबाउट 120 किलोमीटर फॉर्म करती है। इसके बाद इस रिवर से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट डैम्स के बारे में हम लोग ज़रूर डिस्कस करेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो सबसे पहला जो यहाँ पे डैम मैं लिखूंगा वो है अलमाती डैम, इसके बाद श्रीशैलम, इसके बाद नागार्जुना सागर और आखिरी में प्रकाशम बैरेज। इसके बाद में दोस्तों krishna river की हम लोग ट्रिब्यूटरीज के बारे में बात करेंगे। सिंपल सा लॉजिक है, जैसा कि हम जानते हैं जो भी ट्रिब्यूटरीज krishna river के इस साइड से मिलेंगी वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी कहलाएंगी, जो भी ट्रिब्यूटरी इस साइड से मिलेगी वो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कहलाएगी। ये कैसे होता है ये हम जानते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करते हैं लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज के बारे में। तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी में जो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी होती है वो है भीमा। जैसे कि अगर मैं इसको जूम आउट करके दिखाऊं तो यहाँ पे मैंने आपको दिखाने की भी कोशिश की है ये भीमा ट्रिब्यूटरी को। क्लियर? खैर अभी तो हम सिर्फ नाम देख लेते हैं। तो भीमा, भीमा के बाद आएगा डिंडी, इसके बाद में हलिया, फिर Musi, Paleru, Munneru and Peddavagu. Now let's talk about the right bank tributaries of Krishna river. सबसे इंपॉर्टेंट रिवर का नाम मैं सबसे पहले लिख देता हूं, जिसका नाम है तुंगा भद्रा। अब तुंगा भद्रा रिवर यहाँ पे क्योंकि मैंने लिखी है तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि तुंगा भद्रा रिवर फॉर्म होती है by the unification of Tunga and Bhadra. Clear? Tungabhadra के बाद जो नेक्स्ट हमारी इंपॉर्टेंट रिवर होगी वो है वेना। वेना के बाद कोयना, कोयना, कोयना डैम के लिए फेमस है। आपको पता होगा कि इस डैम में एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक आया था इन 1967 that killed approximately 150 people. इसके बाद में पंचगंगा, दूधगंगा और आखिरी में घटप्रभा और मालप्रभा, घटप्रभा और मालप्रभा। इसके बाद देखते हैं krishna river कौन-कौन सी इंडियन स्टेट के लिए मेजर इरिगेशन का सोर्स है, तो हमें जवाब मिलेगा सबसे इंपॉर्टेंटली महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश, और उसके बाद बे ऑफ बंगाल में ये मर्ज हो जाती है। तो चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स को थोड़ा सा और अच्छे से जान लेते हैं, जिसमें अगर हम भीमा नदी के बारे में बात करें तो ये ओरिजिनेट होती है भीमा शंकर हिल से near Karjat on the western side of Western Ghats, जिसको सह्याद्री भी बोलते हैं। Bhima Shankar one of the 12 esteemed Jyotirlinga shrines में से आता है, ये आपको चीज़ पता होनी चाहिए। इसके बाद हम बात करते हैं मूसी रिवर के बारे में। मूसी रिवर को मुचुकुंदा रिवर भी कहा जाता है। मूसी रिवर एक ट्रिब्यूटरी है krishna river की, जो कि ओरिजिनेट होती है अनंतगिरी हिल्स में। ये आपको शायद याद ना रहे तो आप फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, अनंतगिरी हिल्स में ये ओरिजिनेट होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट इसमें वो ये है, जो हुसैन सागर लेक है वो इसी मूसी रिवर पे बिल्टअप है। इसके बाद में हम बात करते हैं कोयना रिवर के बारे में। कोयना रिवर ओरिजिनेट होती है महाबलेश्वर से। महाबलेश्वर अभी हमने देखा था, याद होगा आपको कहाँ पे देखा था, krishna river के ओरिजिनेशन पे, और यह भी कोयना रिवर वहीं से ओरिजिनेट होती हुई दिख रही है। Clear? So that's it from my side for this particular topic. उम्मीद करता हूँ आपने बहुत सारी चीज़ सीखी और समझी होंगी। In the end keep shining, have a good day.